भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर मध्य प्रदेश में अपनी स्थिति को स्पष्ट कर दिया है। विधानसभा चुनाव लड़ने का फैसला उन्होंने पार्टी पर छोड़ दिया है। इसके साथ ही अपनी तरफ से टिकट नहीं मांगने का भी फैसला लिया। इसी पर देखिए MP News की ये खास रिपोर्ट। कैलाश विजयवर्गीय कहां से लड़ेंगे विधानसभा चुनाव? विजयवर्गीय ने खुद कर दिया बड़ा खुलासा। टिकट के सवाल पर बेबाकी से बोले विजयवर्गीय, चुनाव लड़ने में पीछे नहीं हटेंगे विजयवर्गीय। कैलाश विजयवर्गीय केंद्र की राजनीति में भाजपा संगठन का चर्चित चेहरा है, लेकिन इन दिनों वे मध्य प्रदेश की राजनीति में ज्यादा सक्रिय हैं। मध्य प्रदेश में किस विधानसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे, इसको लेकर विजयवर्गीय का एक बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने चुनाव लड़ने का फैसला पार्टी पर छोड़ दिया है।
नहीं यार, आप, आप गौरव के शुभचिंतक हो, पर कभी-कभी क्या होता है, इस प्रकार की बात करने से नुकसान हो जाता है अपने दोस्त का। <laughs> देखिए, ऐसा है कि ये तो अपनी इच्छा की बात है कि चुनाव लड़ना नहीं लड़ना। मैंने ऐसा कह दिया, पर मैं फिर इसको दोहराना चाहता हूँ कि यदि पार्टी कहेगी तो लड़ना पड़ेगा, पार्टी कहेगी तो, अदरवाइज मैं मना कर चुका हूँ, पहली बात। दूसरी बात,
वहीं कैलाश विजयवर्गीय ने खुद को चुनाव लड़ने से पीछे रखने से भी इनकार किया। उन्होंने पार्टी के कहने पर चुनाव लड़ने के लिए खुद को तैयार रहने की बात कही। विजयवर्गीय ने कहा कि मैं भारतीय जनता पार्टी का सिपाही हूं, पार्टी कहेगी तो चुनाव लड़ने से भी पीछे नहीं हटूंगा।
देखिए, पहला प्रश्न आपने ये पूछा कि मैं चुनाव कहाँ से लड़ूंगा। मेरा आखिरी चुनाव महू से लड़ा था मैं, और अब मैंने पार्टी को बता दिया है कि नए लोगों को मौका दें, मैं चुनाव नहीं, नहीं लड़ना चाहता हूँ। पर फिर भी मैं सिपाही तो भारतीय जनता पार्टी का हूँ। यदि उन्होंने कह दिया कि इस मोर्चे पर डट जाओ तो पीछे नहीं हटूंगा मैं। हाँ, इतना बता देता।
प्रदेश की राजनीति में इस बार नए समीकरण बनते हुए नजर आ रहे हैं। नेतृत्व परिवर्तन के सुगबुगाहट के बीच इस बार चुनाव से पहले मध्य प्रदेश में विजयवर्गीय की सक्रियता के अलग मायने भी निकाले जा रहे हैं। Bureau report, MP news, Indore.